अपने दर्शकों को बताते हैं कि क्यों आखिर हरियाणा की कानून व्यवस्था पर सवाल उठ रहे हैं। पिछले एक हफ्ते में ऐसा क्या हुआ है, ये देखिए। तेरह जनवरी की बात की जाए तो तेरह जनवरी को फरीदाबाद में लड़की को कार में अगवा करके उसके साथ बर्बरता से Rape किया गया। अगली घटना चौदह जनवरी की है जो पानीपत में घटी है। यहाँ पर दस साल की बच्ची से Rape की घटना सामने आई जो वाकई में चौंकाने वाला था और समाज को शर्मसार करने वाला था। उसके बाद पंद्रह जनवरी को फर्रुख नगर में चलती कार में एक कॉलेज की छात्रा के साथ गैंग Rape हुआ था। ये गुरुग्राम की घटना है, गुड़गांव की घटना है। पंद्रह जनवरी को ही भजन गायिका ममता शर्मा की हत्या हुई और पिछले तीन महीने में ये दूसरी गायिका ऐसी थी, लोक गायिका, जिनकी हत्या हरियाणा में हुई है। जींद में ही पंद्रह जनवरी को ही कुरुक्षेत्र की लड़की से Rape के बाद हत्या हुई थी और ये एक नाबालिग लड़की थी जिसकी Rape के बाद हत्या कर दी गई थी और बहुत ही बर्बरता से ये हत्या की गई थी। Rape पहले उसका हुआ। तो ये वो घटनाएं हम आपको बता रहे हैं जो पिछले एक हफ्ते के दौरान घटित हुई हैं। सोलह जनवरी को देखिए, चरखी दादरी में एक दलित छात्रा के साथ गैंगरेप की घटना सामने आई जो कि सवालों के घेरे में है। भिवानी की ये घटना है जो और सोहना में अठारह जनवरी को इवेंट यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाली आर्किटेक्ट छात्रा से छेड़छाड़ का मामला सामने आया। ये एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी है जहां पर एक छेड़छाड़ का मामला सामने आया जो वाकई में खट्टर सरकार के लिए अब सवाल ये जरूर खड़ा करता है कि क्या महिलाएं सुरक्षित नहीं हैं हरियाणा में।
ये है ABP News आपको रखे आगे।